हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 7.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। अगर अभी तक आपने इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखा है तो आप प्लीज़ वो देख लीजिए, then आप क्वेश्चंस करेंगे, आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि सभी चैप्टर का पहले इंट्रोडक्शन अच्छे से समझिए, वहां से सारे फॉर्मूलाज हैं, जो कंसेप्ट हैं, जो भी हमारा चैप्टर के अंदर चीज़ें आने वाली है ना, वो सारी डिस्कस करता हूं मैं। Then आप क्वेश्चंस करेंगे तो आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर इंट्रोडक्शन आपने देख लिया है तो हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। अगर नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में वहां से देख सकते हैं। स्टेटमेंट क्या है, in quadrilateral A B C D, A B C D एक क्या है हमारे पास, एक क्वाड्रिलेटरल गिवन है जिसके अंदर A C equal to A D है। फिगर के अंदर A C equal to A D given है, स्टेटमेंट में भी और फिगर में भी शो कर रखा है। A B bisect angle A, जो ए बी है वो एंगल ए को बाइसेक्ट करता है। अब बाइसेक्ट का मतलब क्या होता है, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। मतलब जितना एंगल ऊपर होगा ना उतना ही एंगल हमारा नीचे होगा। ऊपर मान लिया 60 डिग्री है तो नीचे भी 60 डिग्री, ऊपर 30 है तो नीचे भी 30 डिग्री। ये होता है बाइसेक्ट का मतलब। Show that triangle ABC congruence है ट्रायंगल एबीडी के। तो एबीसी ट्रायंगल को, इस ट्रायंगल को और इस ट्रायंगल को हमने कॉन्ग्रुएंस प्रूव करना है। Next, what can you say about BC and BD. तो बीसी और बीडी के बारे में आप क्या कहना चाहोगे कि या ये इक्वल है, अनइक्वल है या कुछ और है। ठीक है, अब कोई भी थ्योरम करते हैं, सबसे पहला काम क्या होता है, जो भी चीज हमें गिवन है वो हम यहां पे क्या करेंगे, राइट डाउन कर देंगे। AC equal to AD given है तो यहां पे लिख देंगे AC equal to AD, और AB bisect angle A है तो क्या करेंगे, AB bisect angle A। इसका मतलब क्या है हमारा, angle CAB equal given है BAD के। ये चीज हम यहां पे लिख सकते हैं। क्लियर है। अब बात करते हैं टू प्रूव पे, या फिर हेंस प्रूव क्या करना है हमने, या प्रूफ क्या करना है। ट्रायंगल ABC को कॉन्ग्रुएंस प्रूव करना है हमने ट्रायंगल ABD के। ठीक है, इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। इस तरीके से क्वेश्चन करेंगे, आपका एक भी मार्क्स डिडक्ट नहीं होगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा nexa classes को फॉलो इस वजह से भी कीजिए क्योंकि मैं आपको ये बताता हूं कि क्वेश्चन आपको किस तरीके से अटेम्प्ट करना है। अब बात करते हैं इसका प्रूफ किस तरीके से चले। अब देखो हमने क्या करना है, एबीसी को और एबीडी को ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। तो एबीसी तो ये रही, एबीडी ये रही, तो हम इन दोनों ट्रायंगल्स को लेके चलेंगे। तो यहां पे क्या लिखेंगे, in triangle ABC and triangle ABD, इन दोनों ट्रायंगल्स के अंदर सबसे पहले देखो AC equal to AD, AC equal to AD given है हमें, A C equal to A D, ये साइड और ये साइड हमें इक्वल गिवन है। उसके बाद ये एंगल और ये एंगल इक्वल है, गिवन है हमारा एक तरीके से, तो क्या लिखेंगे, angle C A B equal to angle B A D, ये दोनों चीजें क्या है हमें गिवन, तो लिख भी देंगे। मतलब एक साइड एक एंगल हमें क्या है, इक्वल गिवन है। उसके बाद बात करेंगे A B equal to A B, इस ट्रायंगल के अंदर ए बी सी में एक साइड ए बी आ गई, ए बी डी के अंदर ए बी फिर आ गई, तो दोनों ट्रायंगल्स में ए बी साइड दोनों बार आ रही है, तो A B equal to A B क्या है हमारी कॉमन साइड। क्लियर हो गया आपको? देखो A C equal to A D given है, ये एंगल इस एंगल के इक्वल गिवन है क्योंकि एंगल जो ए बी है हमारी इस एंगल की बाइसेक्टर है, तो ये एंगल और ये एंगल, ऊपर वाली ट्रायंगल में ये एंगल, नीचे वाली में ये एंगल इक्वल हो जाएंगे। और थर्ड क्या है, A B equal to A B, ये ए बी साइड दोनों ट्रायंगल्स में कॉमन है, तो तीनों की तीनों चीजें हमारे पास आ गई, ये साइड, ये एंगल, ये साइड, तो तीन चीजें हमारी इक्वल आ गई, तो क्या होगी, दोनों ट्रायंगल्स क्या होगी हमारी कॉन्ग्रुएंस। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, so triangle A B C congruence है हमारी ट्रायंगल ए बी डी के। कौन सी प्रॉपर्टी से, कौन सी कॉन्ग्रुएंसी से, बाय साइड एंगल साइड से, तो साइड एंगल साइड से। ये चीजें मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, इंट्रोडक्शन में अच्छे से समझा रखी है, वहां से एक बार देखें। तो बाय साइड एंगल साइड से दोनों ट्रायंगल्स होगी हमारी कॉन्ग्रुएंस प्रूफ। अब बात करते हैं बीसी और बीडी के बारे में, क्या कहना चाहेंगे आप, बीसी और बीडी। अब ये दोनों ट्रायंगल्स हैं तो ये दोनों साइड्स भी क्या होंगी हमारी इक्वल होंगी, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, बीसी इक्वल टू क्या है बीडी के, बाय सीपीसीटी। इस सीपीसीटी का मतलब क्या है, बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, सर बहुत जगह लिखा मिलता है सीपीसीटी। सीपीसीटी का मतलब क्या है कि हमने ये दो ट्रायंगल्स तो कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दी, इनकी ट्रायंगल्स की कॉन्ग्रुएंट होने की वजह से ही हमने इन दोनों साइड्स को इक्वल लिखा है, इसीलिए सीपीसीटी लिखेंगे। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, congruent part of congruent triangle, congruent triangle के कॉन्ग्रुएंट पार्ट, कॉन्ग्रुएंट का मतलब इक्वल पार्ट। ये दोनों ट्रायंगल्स क्या थी, congruent triangle, CT, congruent part मतलब ये दोनों इन ट्रायंगल के पार्ट हैं, तो ये भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो बीसी इक्वल टू बीडी, तो हैंस प्रूव्ड लिख देंगे हम यहाँ पे। हमने जो भी रिजल्ट प्रूव करना था वो अपना प्रूव कर दिया। I hope आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से इस थ्योरम को करना है। नेक्स्ट बात करेंगे हम अपने क्वेश्चन नंबर सेकंड की। क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर क्या है, ए बी सी डी एक क्वाड्रिलेटरल है in which A D equal to B C.
AD जो साइड है वो BC के इक्वल है, वन क्रॉस से शो भी कर रखा है। Angle DAB, DAB equal to CBAB है, CBA मतलब ये एंगल और ये एंगल इक्वल गिवन है। प्रूव that first part में हमने ABD triangle को कॉन्ग्रेंट प्रूव करना है BAC के, सेकंड में BD equal to AC prove करना है, थर्ड में एंगल ABD को एंगल BAC के प्रूव करना है। अब ध्यान से देखो, अगर मैं ABD को, ABD triangle को BAC के अगर कॉन्ग्रेंट प्रूव कर दूंगा ना, तो ये दोनों पार्ट भी हमारे इक्वल हो जाएंगे, ये भी अपने आप प्रूव हो जाएंगे बाय CPCT से। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले हमने करना क्या है। गिवन जो है वो राइट डाउन करेंगे। गिवन है हमें AD equal to BC और एंगल DAB equal given है एंगल CBA के। क्लियर है? टू प्रूव, प्रूव क्या करना है, सबसे पहले हमने ट्रायंगल ABD को कॉन्ग्रेंट प्रूव करना है ट्रायंगल BAC के। सेकंड जो प्रूव करना है हमने, तीनों के तीनों लिखेंगे हम, BD equal to AC। Third prove करना है हमने angle ABD equal to angle BAC के। चलिए अब इसका प्रूफ देखते हैं। प्रूफ के अंदर हमने देखो ट्रायंगल पहले पार्ट में ABD और डी BAC लेनी है, दोनों को कॉन्ग्रेंट प्रूव करना है तो दोनों ट्रायंगल्स को लेके चलेंगे। तो क्या लिखेंगे, in triangle ABD and triangle BAC। अब इन दोनों ट्रायंगल्स के अंदर देखेंगे ABD, ABD और BAC, BAC। ध्यान से समझो, मैंने टू कलर से यहां पे ट्रायंगल को शो किया, आपको अच्छे से समझ में आ जाए। एक तो रेड वाली ट्रायंगल, एक ग्रीन वाली ट्रायंगल, इन दोनों को कॉन्ग्रेंट प्रूव करना है। तो इन ट्रायंगल्स के अंदर देखो सबसे पहले AD equal to BC, AD और BC क्या है हमारी गिवन, पहले से ही दे रखी है तो इसको लिख देंगे गिवन है। एंगल DAB, DAB और एंगल CBA, CBA, ये एंगल और ये एंगल भी दोनों के अंदर क्या गिवन है, इक्वल गिवन है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, angle DAB equal to angle CBA, ये भी क्या है हमें गिवन है। क्लियर। अब देखो ये रेड वाली साइड भी इसमें आ रही है, ग्रीन वाली भी, तो AB side दोनों ट्रायंगल्स में कॉमन है, तो क्या लिख देंगे AB equal to AB। Reason क्या है, कॉमन, तो इनको लिख देंगे हम इस तरीके से ब्रैकेट के अंदर।
तो दो साइड्स और एक एंगल इक्वल हो गया, तो हम क्या लिख सकते हैं, ट्रायंगल ए बी डी कॉन्ग्रेंट है हमारी ट्रायंगल बी ए सी के। कौन सी प्रॉपर्टी से, बाय साइड एंगल साइड से, मतलब दो साइड्स और उनके बीच का एंगल क्या है, इक्वल। तो दोनों ट्रायंगल्स क्या होगी हमारी, कॉन्ग्रेंस होगी। अब कॉन्ग्रेंसी से हम क्या लिख देंगे, second B D equal to A C prove करना है, बी डी ए सी दोनों ट्रायंगल्स हमारी कॉन्ग्रेंट है, दोनों के ये पार्ट है, तो क्या लिख देंगे, बी डी इक्वल टू क्या हो गया, A C by C P C T, congruent part of congruent triangle. Third के अंदर बात करते हैं, थर्ड में क्या प्रूव करना था, angle A B D equal to angle B A C. A B D, A B D ये वाला एंगल रेड वाली ट्रायंगल का, B A C, B A C ये ग्रीन वाली एंगल के, ये दोनों भी इक्वल हो जाएंगे बाय सीपीसीटी, तो ये भी क्या लिख देंगे, बाय सीपीसीटी। तो अगर दो ट्रायंगल हमारी कॉन्ग्रेंट प्रूव हो जाती है ना, तो उनके सारे के सारे एंगल, सारी की सारी साइड इक्वल हो जाती है, तो हम सीपीसीटी से उनकी सारी साइड्स को और सारे एंगल्स को इक्वल लिख सकते हैं। ठीक है, आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। यहाँ पे लिख देंगे हैंड्स प्रूव्ड। कोई डाउट अगर आपको लगे तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अदरवाइज इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए चैनल कैसा लगता है, और क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के बच्चों को जरूर चैनल के को शेयर कीजिए। Thank you students for your love and support for this channel. Thank you.